बिना बेले रोटी और पूड़ी बनाने के लिए मैंने मंगा लिया है ये पूड़ी प्रेस, जिसमें मुझे मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी और पूड़ी और रोटी जो है आराम से बन जाएँगी। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने हैंडल को कस लिया, फिर उसके बाद दो पॉलीथीन शीट के बीच में रोटी वाली लोई रखकर इसको प्रेस किया। तो जैसे कि आप देख रहे हो छः से सात बार में मैंने प्रेस किया, उसके बाद जो रोटी है अच्छी पतली बनी, नहीं तो रोटी काफ़ी मोटी बन रही थी। फिर उसके बाद मैंने पॉलीथीन शीट से इसे हटाने की कोशिश की तो ये चिपक गई, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो ये रोटी तो मेरी हो गई fail. फिर मैंने उसके बाद एक और रोटी ट्राई की, उसके लिए मैंने पॉलीथीन शीट के ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा लिया जिससे कि ये चिपके ना। फिर उसके बाद आप देख ही सकते हैं कि ये किस तरह की रोटी बनी है, बिल्कुल नक्शा बन के तैयार हो गया कहीं का। तो इसके बाद मैंने पूड़ी ट्राई की, पूड़ी के लिए मैंने छोटी लोई ली और ऑयल लगाया शीट के ऊपर, प्रेस किया और ये पूड़ी बनकर तो हो गई तैयार। थोड़ी सी मोटी है, मतलब जो हम जनरली घर पर पूड़ी बनाते हैं उससे ये मोटी बनी, लेकिन फूली फूली तो बहुत ही अच्छी बनी ये पूड़ियाँ। तो क्या आपको पसंद आया ये पूड़ी प्रेस, मुझे ज़रूर बताना कॉमेंट बॉक्स में।